नमस्कार फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे खस्था खस्था मट्री वैसे भी सर्दियों का मौसम है और आज दिल्ली में बारिश हो रही थी तो सोचा खस्था खस्था मट्री बनाई जाए उसके लिए एक कप यहां पे मैदा लिया है और एक चमच आप एजवाइन डालिए के का से आप इसको mix कीजिए देखिए अभ मैं इसे mix कर रही हूँ जब आठा इस तरीके से हमारे हात में आ जाए तो समझो हमारी मट्री खस्ता बनेगी फिर पानी लेके थोड़ा थोड़ा पानी लगाके हम इसका आठा लगालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाला है एक बार में पानी नहीं डालना है देखिए अब हम इसे 10 मिनट तक रेस्ट के लिए ढखके रखेंगे 10 मिनट रेस्ट करने के बार देखिए अब मैंने इसकी दो लोई बना ली है और बेरन की सहायता से आटा को क्या करेंगे बेल लेंगे दूसरे दर्फ मैंने यहां पर दो चमच मैदा लिया है और दो चमच पानी डाल के इसकी सलरी बना लेंगे और slurry को जो है उंगलियों की सहायता से हम आटे पे फैला लेंगे देखिए अब इस तरीके से हमने इसको फोल्ड करना है और फिर से हम बेलन की सहायता से हम इसे फिर से बेलेंगे और फिर से हम इस पे slurry लगा लेंगे और हम इस तरीके से हम इसे रोल करेंगे अब चाकू की सहायता से हम इसको इस तरीके से इसके pieces कर लेंगे इस तरीके से cut कर लेंगे और उंगलियों की सहायता से हम इसे flat कर लेंगे अब हम इस मट्री को तेल में डाल देंगे और gas की आंच को जो है medium to low flame रखेंगे फुल आंच पर मट्री को हमने नहीं पकाना है इसको फुल आंच पर नहीं पकाएंगे हम धीमी आंच पर रखेंगे और इसको पकने में 5-10 मिनट लगेंगे अगर हम इसे फुल आंच पर पकाएंगे तो बाद से तो हमारी मट्री पक जाएगी लेकिन अंदर से वो कच्ची रहेगी और वो खस्ता नहीं बनेगी देखिए कितनी अच्छी हमारी मट्री बनी है अब हम इसको प्लेटिंग करेंगे देखिए कितनी अच्छी हमारी मट्री बनकर तयार हुई है अब मैं आपको तोड़के दिखाऊंगी देखिए कितनी खस्ता मट्री बनिया हमारी कितनी सारी लेयर्स आई है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद और हाँ कमेंट करना मत भूलिएगा थैंक यू